हाँ जी, राम राम जी, क्या हाल चाल आपके? उम्मीद करता हूं आप और आपका परिवार ठीक ठाक होगा। यदि आपका सपना हरियाणा पुलिस में लगने का है तो आपके लिए नई सूचना आई है। हरियाणा सरकार ने नया पैटर्न बनाया हरियाणा पुलिस की भर्ती का। हरियाणा पुलिस के आप सभी को पता होगा 6000 पदों पे भर्ती होने वाली है, जिसमें 5000 मेल कांस्टेबल, 1000 फीमेल कांस्टेबल, यानी लड़के और लड़कियां दोनों के लिए भर्ती आपके लिए नई भर्ती आने वाली है। पिछली भर्ती में यदि आप अच्छा नहीं कर पाए कोई बात नहीं, इस भर्ती में आप अपने झंडे गाड़ देना, ठीक है। तो नए नियम क्या है जिनके बेस पे ये भर्ती होगी, और पुराना जो पैटर्न था वो सब कुछ बदल दिया गया है, ठीक है। तो बहुत सारे बच्चों की ये रहती थी कि भाई हमारे पास एक्स्ट्रा नंबर नहीं है, हमारे पास सोशो इकोनॉमिक क्राइटेरिया नहीं है, हमारे पास ग्रेजुएशन नहीं है, हमारे पास पोस्ट ग्रेजुएशन नहीं है, सरकार तो उनको एक्स्ट्रा नंबर दे रही है। तो इस बार वो चीजें कहीं ना कहीं खत्म कर दी है सरकार ने, और एक नया स्टेप, एक नया बदलाव यहाँ पे कर दिया गया है, ठीक है। और यदि आप cet मेंस की तैयारी करना चाहते हैं दोस्तों, cet मेंस की तैयारी करना चाहते हैं तो KTDT online education app पर बैच उपलब्ध है। एएलएम के लिए भी है, कॉमर्स के लिए भी है, फायरमैन के लिए भी है, ट्वेल्थ कॉमन के लिए भी है, ग्रेजुएशन कॉमन के लिए भी है। आपका दिल करे तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। 70 15 24 34 91 इस नंबर पे आप व्हाट्सअप कर सकते हैं या KTDT ऐप पे आप जाके डेमो देख सकते हैं। अब हम दोस्तों देख लेते हैं भाई नई अपडेट आपके लिए क्या आई है हरियाणा पुलिस की भर्ती से जुड़ी हुई, आप किस पैटर्न से यहाँ पे भर्ती होएगी होगी। मैं जो बोल रहा हूं उसके ऊपर ध्यान दीजिएगा, हो सकता है यहाँ पे न्यूज़पेपर आपको ना दिख रहा हो। 6000 सिपाही भर्ती, हरियाणा पुलिस ने तैयार किए नए नियम। तो नए नियम है ये, उच्च शिक्षा के नहीं उच्च कद के मिलेंगे अतिरिक्त अंक। ये चीज मैंने आपको पहले भी बताई थी जब मैं चेयरमैन साहब से मिलके आया था कि हरियाणा पुलिस की भर्ती में पैटर्न बदलेगा, सिस्टम बदलेगा, और इस बार हायर क्वालिफिकेशन के नंबर नहीं मिलेंगे बल्कि आपके फिजिकल के नंबर आपको दिए जाएंगे। तो यहाँ पे इस बार ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन के नंबर नहीं है, जो आपकी हाइट है उसके हिसाब से आपको नंबर है वो दिए जाएंगे। हरियाणा पुलिस ने 6000 पदों पर होने वाली सिपाही भर्ती के लिए सिपाही पद के सेवा नियमों और भर्ती प्रक्रिया में बदलाव किया है। नए नियमों के तहत अब सिपाही भर्ती में उच्च शिक्षा के अतिरिक्त अंक नहीं मिलेंगे, बल्कि जो भर्ती समय से पहले दौड़ पूरी करेंगे और जिनकी लंबाई तय मानदंडों से अधिक है उनको अतिरिक्त अंक, यानी कि यहाँ पे आपके रेस के नंबर भी इस बार मिलने वाले हैं, इस बार आपके हाइट के नंबर भी आपको मिलने वाले हैं, ठीक है।
हरियाणा पुलिस के डीजीपी की ओर से इसका ड्राफ्ट तैयार कर लिया गया है और जल्द ही इसे अंतिम रूप दिया जाएगा। इसके बाद जैसे ही हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के पास डीजीपी की ओर से नए नए सेवा नियम भेज दिए जाएंगे, इन पदों के लिए आवेदन मांगे जाएंगे। हरियाणा पुलिस की भर्ती अगले महीने, यानी कि अब जैसे आज तीस तारीख हो गई तो अगले महीने में, मई के महीने में ही आपके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे हरियाणा पुलिस की भर्ती के लिए। और हरियाणा पुलिस के लिए हम नया बैच भी स्टार्ट करेंगे, न्यू बैच भी स्टार्ट करेंगे, स्पेशल बैच होगा हरियाणा पुलिस के लिए। क्या है? स्पेशल बैच होगा हरियाणा पुलिस के लिए, ठीक है, गारंटीड वाला। हरियाणा पुलिस की ओर से पांच हजार पुरुष सिपाही, पुरुष सिपाही और एक हजार महिला सिपाही पदों को लेकर <coughs> आयोग को मांग भेजी जा चुकी है। इससे पहले हरियाणा पुलिस ने सिपाही भर्ती की प्रक्रिया में बदलाव किया है। अब CET, PMT physical measurement test और पीएमटी फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट होगा। क्या कहा देखिए, थोड़ा सा ध्यान दीजिए। अब सीईटी पास अभ्यर्थियों का पहले क्या होगा? पीएमटी होगा, फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होगा, फिर पीएसटी होगा, ठीक है, देख पा रहे हो आप। पहले क्या होगा? पीएमटी होगा, फिर पीएसटी होगा। यह दोनों टेस्ट पास करने के बाद लिखित परीक्षा ली जाएगी। जबकि इससे पहले इसके विपरीत होता था, पहले लिखित परीक्षा होती थी, बाद में पीएमटी और पीएसटी होता था। इसमें दिक्कत ये आ रही थी कि लिखित परीक्षा में काफी संख्या में ऐसे अभ्यर्थी भी शामिल हो रहे थे जिनका कद और छाती पूरी नहीं थी। ऐसे में कम पदों के लिए आर्थिक अधिक आवेदन आते थे और भर्ती प्रक्रिया में समय लगता था। पिछली पांच हजार की सिपाही भर्ती में भी यही नियम अपनाए गए थे। अब हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग हरियाणा पुलिस ने इन खामियों को सुधारने की कोशिश की है। ये होंगे सिपाही पद के लिए भर्ती के नियम। सिपाही बनने के लिए बारहवीं कक्षा होना जरूरी है। पहले बीए पास को चार और एमए पास को तीन अतिरिक्त अंक मिलते थे। विभागीय सूत्रों का कहना है कि इन की नई भर्ती में इन अंकों को नहीं दिया जाएगा, बल्कि इनके स्थान पर तय समय से पहले दौड़ पूरी करोगे तो आपको दो और लंबाई से अधिक छह फुट तक के जवानों को तीन अंक दिए जाएंगे। इसके पीछे तर्क दिया जा रहा है कि सिपाही का अधिकतर काम फील्ड में होता है और उनका मजबूत होना जरूरी है। तो यहाँ पे दोस्तों आपके रेस के कितने नंबर है जी? दो, और हाइट के कितने नंबर है जी? तीन। टोटल पांच नंबर यहाँ पे फिजिकल के रहने वाले हैं। ड्राफ्ट तैयार किया, वित्त विभाग की मोहर बाकी है। तो अब वित्त विभाग इसको मंजूरी करेगा, मोहर लग जाएगी। ये रूल तो बन गए हैं फाइनल, बस वहां पे मोहर लगना बाकी है कि हाँ ले ये ठप्पा लग गया जी, ठीक है। तो छह हजार पदों पे हरियाणा पुलिस की भर्ती आ रही है। अब उन लोगों को जो ये बार बार बोलते थे कि हमारे पास सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया है, हम कैसे फाइट करें, वैसे ही बच्चे हमसे पांच नंबर आगे हैं, दस नंबर आगे हैं, तो इस बार भाई आपके लिए सहूलियत कर दी गई है, सभी बच्चे बराबर कर दिए गए हैं। जिसमें दम होगा, जिसमें वास्तव में फिजिकल बढ़िया होगा जिसका, वो बच्चा अब आगे रहेगा, ठीक है। तो ये थी अपडेट आप सभी के लिए। और हरियाणा पुलिस के लिए नया बैच हम स्टार्ट करेंगे। यदि आपका दिल करे, आप कोई भी इंक्वायरी करना चाहते हैं, इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं, सत्तर पंद्रह चौबीस चौंतीस इक्यानवे। ठीक है जी, तो आज की इस बेहतरीन वीडियो में इतना ही। धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे।